वेल्कम डू फ्रेंड हमारे यूट्यूब चानेल आईटे मास्टर से आपको स्वागत है दोस्तों आज सबसे अच्छा वीडियो है आपको आप लोग के लिए जो लड़के लोग डिया डू एक्जाम के लिए तेहर कर रहे हैं उनके लिए भेरी भेरी स्ट्रॉंग कुस्ष आप लोग देखिए और प्राटिस कीजिए तेहर कीजिए तो सब को सिंचे आप लोग को डिया डू एक्जाम के लिए एक्जाम का डिया डू एक्जाम आप अच्छे से निकल सकते तो चालिए दोस्तों सुरू करते हैं पहला को सिन नंबर क्या है दो रूलिंग रेजिस्टांस क्रियोट होता है मतलब अपोज होता है तो फ्रिक्षन वज़े से तो फ्रिक्षन किसका किसका फ्रिक्षन घर्षन फ्रिक्षन मतलब होता है घर्षन तो कौन्चा कौन्चा घर्षन वज़े से तो रूलिंग रेजिस्टांस क्रियोट होता है तो आंसर है ट टायर का सर्फेस और रोड का सर्फेस का फ्रिक्षन बजय से रूलिंग रेजिस्टांस क्रियोट होता है तो चलिए दोस्टने नेस्ट को सीने दो पावर एक्चुल डेवलाफ इनसाइड दे इंजीन सिलिंडर इसको क्या बोला जाते है इसको बोला जाता है इंडिकेटेड पावर इसको क्या बोला जाता है इंडिकेटेड पावर ठीक है दोस्तों तीन नमबर कुछिन देखेंगे तिन नम्मर कुशिन क्या है दोस्तों The petrol engine What isím petrol engine कौन सा साइक्ल से काम करता है तो आंसर है दोस्तों China, Solo सांसा साइकल से काम करता है ना ओटो साइकल से और से पैट्पाइब करता है और हम Анप्यौंशाइक वैसरे नम्र श्रा रिंसर अ거 मचत्था नम्ब होता है हमारे जो फोर सिलिंडर इंजीन इसी में थी टाइप का आरेंजमेंट होता है क्या क्या होता है ना अंसर होगा दोस्तों अंसर ए है क्या एंसर है सी इनलाइन फी और ऊपोज इनलाइन एक टाइप का होता है थी क्या मतुल्च पोजिशन रहे भी सब में रहेगा opposite opposite मतलब क्या होता है ना दोनों का मतलब cylinder opposite दो सिलिंडर मालों दोनों opposite में रहेगा है ठीक है दोस्तों नेश्ट टेव फाइब नुट कुस्षिन क्या है तो पेट्रोल इंजिन्स आर अल्सो नोन आज पेट्रोल इंजिन को क्या बोला दूसरा नाम क्या है पेट्रोल इंजिन क क्या बोला जाता है स्पार्क इगनेशन इंजिन क्या बोला जाते है सिस्टम रहता है तो पेट्रोल को जलाने लेकिन डीजल इंजन में क्या होता है इसा के वज़े से डीजल जला जाता है ठीक है नेस्ट कुछिन दोस्तों छे नंबर कुछिन क्या है for same maximum pressure and temperature रहेगा एक इंजिन का same pressure रहेगा same top रहेगा temperature रहेगा तो इसका diesel cycle is more efficient than auto cycle नहीं तो नहीं तो auto cycle is more efficient than diesel cycle ना बोथ auto cycle और diesel cycle are equal efficient and none of these तो इसका answer होगा क्या है ना दोस्तो diesel cycle is more efficient than auto cycle मतलब same pressure रहेगा same temperature same pressure same top रहेगा तो diesel engine ज्यादा efficiency देगा petrol engine छे ठीक है दोस्तो next question क्या है next question है साथ number question the compression ratio for diesel engine usually lies in the range of diesel engine का compression ratio कितना है तो diesel engine का compression ratio होता है 15 से 25 होता है मतलब 15 इस्टु 1 से 25 25 मतलब 15 भाग compression ratio क्या होता है ना दोस्तों compression ratio होता है तो इन संक्षन स्ट्रोक में जितना एर आएगा जितना भाग एर आएगा जितना भाग पंद्रा भाग एर को वान भाग में complete करेंगे तो इसको compression रेशियो बोला जाए तो diesel engine का compression ratio होता है 15 से 25 पेट्रोल इंजिन का compression रेशियो कितना होता है compression ratio क्या होता है ना इसका घट जाएगा मतलब डी एंसर एंसर के भी शरी बीए डिक्री जब वह क्लियांस वालूम बढ़ेगा इंजिन का तो इसका compression रेशियो घटेगा क्लियांस वालूम क्या होता है ना दोस्तों टीडिस का उपर जो भागे जो स्पेसे और भाल्व का नीचे जो स्पेसे इसको क्लियांस वोलूम बुला जाता है ठीक है next question क्या होता है the material is for cylinder block cylinder block engine का जो cylinder block कोंसा धातु से वो गड़ा बना गया कोंसा धातु से बना गया तो इसका answer है दोस्तो कास्ट आइरन और अलुमिनियूम एले तो answer है B cylinder block is made of cost iron and aluminum Ilay next question 10 number question क्या बोलते हैं जो श्टोक अफ़ान इंजीन श्टूक स्टूक किसी को इंजीन का स्टूक किसी को बोला जाता है stroke का definition क्या है तो stroke का definition है दोस्तो डिस्टन्स बिट्वन टीडी सी अंड बीडी सी इसका अंसर है डिस्टन्स बिट्वन टीडी से अंड बीडी सी मतलब टी टॉप डेट सेंटर और बॉटम डेट सेंटर का जो डिस्टन्स है इसी को इसी को स्ट्रोक बुला जाता है ठीक है नेस्ट को सिन क्या है दोस्तों 11 न स्टाम का रिंग दो टाइप का एकक सब्सक्राइब करेंसоеज हता है है कंप्ररेशन कंप्रेशन रिंग दो हम रहते हैं तो Grad रिंसमें the firing order of the firing order of for an in-line four cylinder क्या है four cylinder ice engine firing order four cylinder four cylinder का firing order क्या है तो इसका answer a b one three four two क्या है four cylinder का firing order one three four six six cylinder six cylinder का firing order क्या है one five three six one five three six two four क्या है one five three six two four is six cylinder का ठीक है next question क्या है the valve tapered clearance is major by valve tapered clearance कौनसा instrument में मपा जाता है तो पहल किसी में उपादब घ्लर पफिलर येज फीलर लिए गेज बहुत किसका बीज़े ना बहुत टेपर और रुकर आर्म का फेज जो सर्प में रोकरा आर्म का फेज आश्बाल तेपर्ड़ का जो बीस में जूद रहता है इसको बोला जाता है तो फिले दोस्ता हमारे इंडियन स्टांडर्ड मेजर में इंडियन स्टांडर्ड से कितना रहता है ब्लेड इसका रहता है तकीक विदेखा है, ठीके, 0.03 से स्टार्ड होता है, 0.50 थक ठीके, दोस्तक्τοन, the next question, the engine oil is stored, में इसा इसे का, इसी काल में, इसे टाइम में, कहां रेता है, तो इससी टाइम में इंजिणियार ओयल पंड और ओयल सॉंप रहता है ठी कार बैटरी में कितना सेल रहता है तो छे सेल रहता है दोस्तों क्या है ना छे सेल रहता है तो 24 बोल्ट बेटरी में 12 बारा सेल रहता है मतलब एक सेल में 2 बोल्ट रहता है ठीक है दोस्तो थाइंक्यू हमारे वीडियो को आप लोग देखने के लिए आप लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं के तो सब्सक्राइब कर दीजे बेल आइकेन को दबा किजिए तो आप पूर डियार्डू एक्जाम का एक्जाम के लिए अच्छा से त्यार किजिए थाइंक्यू दोस्त नेस्ट वीडियो में हम नेस्ट कोशिन डिसकोशन करेंगे